आप आप क्यों आ गई रेनिंग में? भीगते भीगते आ गई आप? आप भीगते भीगते ही आ गई? क्या ज़रूरी थी?
Hi everyone, this morning is really very beautiful. Usually 5:30 पर मैं योगा और वॉक के लिए जाती हूँ but today I had to come back because it started raining. हालाँकि 10 मिनट के अंदर रेनिंग बंद भी हो गई बट uh, मुझे अंदर जाने का मन नहीं हुआ क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि I was much much fascinated by nasturtium और ये इतना ज़्यादा लगा हुआ है कि uh, मेरी गार्डन को ब्यूटीफाई कर रहा है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि नस्टरसम मेरे गार्डन को किस तरह से ब्यूटीफुल बना रहा है। इसका main growing period spring season होता है। इसके बीजों को बोने का जो सबसे बेस्ट टाइम होता है वो होता है नवंबर से दिसंबर का महीना। ये बहुत ही सुंदर दिखने वाला जो फूल है, पौधा है, ये आपको जानकर हैरानी होगी कि ये एक मेडिसिनल प्लांट है और इसके पत्तों, फूलों में विटामिन सी और कई तरह के मिनरल्स भी पाए जाते हैं। जितना सुंदर ये पौधा ज़मीन पर लगता है, उतना ही सुंदर ये पौधा गमले में भी लगता है। मैं तो हर साल इसकी पौध आसानी से घर पर ही तैयार कर लेती हूँ। मुझे नर्सरी जाने की ज़रूरत नहीं होती, पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं होती। हर साल ही ये पौधे से जो सीड्स निकलते हैं, ये सीड्स मैच्योर होने के बाद अपने आप ही मेरे गार्डन में गिर जाते हैं और नेक्स्ट ईयर जैसे ही इनका सीज़न आता है तो ये अपने आप ही स्प्राउट हो जाते हैं। हाँ, नस्टरसम की पौध तैयार करने के लिए मैं कुछ सीड्स को ज़रूर कलेक्ट करके स्टोर करती हूँ। क्योंकि इसे माइल्ड सनलाइट की ज़रूरत होती है, इसीलिए स्प्रिंग सीज़न इसके लिए बेस्ट है। गमलों में लगाने के लिए जो मुझे इसकी सॉइल को तैयार करना पड़ता है, उसके लिए मैं लेती हूँ फोर्टी परसेंट की मात्रा में गार्डन सॉइल, थर्टी परसेंट की मात्रा में महीन बजरी और वर्मी कंपोस्ट मैं लेती हूँ ट्वेंटी परसेंट की मात्रा में और कोकोपीट लेती हूँ मैं टेन परसेंट की मात्रा में।
अगर आप भी nasturtium को गमले में लगाना चाहते हैं तो पहली चीज़ है इसके सॉइल के बारे में, सॉइल के प्रपोर्शन के बारे में ध्यान रखना। और दूसरी चीज़ है कि जब आप इसको गमले में लगाते हैं तो ध्यान रखें कि पौधे के वाइट पोर्शन को सॉइल के अंदर ही रखें। हाँ, एक बात का ध्यान और रखना है कि इससे एवरेज वाटर की आवश्यकता होती है। टू मच वाटर इसके फ्लावरिंग को प्रॉपरली नहीं होने देगा। एंड साथ ही साथ इसकी जो लीव्स होती हैं, पत्तियां होती हैं, वो भी येलो हो जाएंगी।
फूलों से हंसो तो ये खिलखिला के हंस दिए।
जब nasturtium को गमले में लगाया जाता है तो इसके वाटर, सॉइल एंड सनलाइट सभी का ध्यान रखना पड़ता है। लेकिन जब इसको ज़मीन में लगाना होता है तो बहुत ही आसानी से ये उगाता है। तो कैसा लगा आपको आज का मेरा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe ज़रूर करें।